तो एक सिंपल सा कॉश्चन है कि मोबाइल फोन में कैसे पता लगाएं कि कौन सा कैमरा बैटर है वेल काफी लोगों का मानना है कि जादा मेगापिक्सल मतलब बैटर कैमरा ऐसा बिलकुल भी नहीं है image sensor कैमरा का सबसे important hardware है और यही define करता है कि कौन सा कैमरा बैटर है और कौन सा नहीं image sensor कई टाइप और sizes में available हैं लेकिन एक simple तरीके में बताना हो तो अगर दो कैमरा में सब कुछ सेम हो सिर्फ एक कैमरा का sensor चोटा है और दूसरे कैमरा का sensor बड़ा है तो बड़ा sensor ही ज्यादा अच्छी image produce करेगा तो इसका reason यह है कि image sensor एक ऐसा component है जिसके उपर जब light हिट करती है तो यह उसे electrical signal में convert करता है image sensor में होते हैं बहुत छोड़ छोड़ टाइनी dots जने कहते हैं photo sides या pixel भी कह सकते हैं basically photo side पे जितनी light हिट करती है उससे एक pixel create हो जाता है मतलब अगर sensor पे total 4x3 के form में 12 photo sides हैं तो हमारे पास 12 pixel की एक image ready हो जाती है यहाँ example में हमारे पास एक size के दो sensor है left sensor पर 5x5 के form में 25 pixel का sensor है और right में 3x3 के form में 9 pixel का sensor है तो यह भी एक fact है कि photo side का size जितना बड़ा होगा उस पर light उतनी ही जादा हिट करेगी और जितनी जादा light हिट करेगी उतना ही better image process हो पाएगा जब दोनों ही sensor का size same है तो clearly जिस sensor में pixel का size बड़ा है वो better image videos कर पाएगा तो इस theory के हिसाब से कम megapixel वाला camera जादा better performance दे रहा है अब समझते हैं उस camera को जो हम use करते हैं एक 12 megapixel के camera के अंदर जो image sensor होगा उसके अंदर होंगे 12 million photosites अगर हमारा image का size 4000 x 3000 तो sensor में होंगे 4000 x 3000 के form में 12 million photosites तो अब same theory यहां लगाएं तो दो same sensor हैं जिसमें 12 megapixel की image दे रहा है और 24 megapixel की image दे रहा है तो ऐसे में 12 megapixel की image में हमें better quality देखने को मिलेगी ये camera better low light pictures देगा और noise भी कम रहेगा So the conclusion is कि बड़ा sensor मतलब better quality अगर हम 10,000 रुपए के device में लगे camera की बात करें जैसे कि Redmi Note 7 इसमें 12 megapixel का camera है और Google Pixel 3 में भी 12 megapixel का ही camera है जिसका price 50,000 से भी जादा है तो क्या दोनों camera same हुए? I hope you understand the situation here Camera sensor ही image quality को define करता है लेकिन consumers के दिमाग में ये fit हो चुका है कि जितने जादा megapixel उतना अच्छा camera तो इस illusion का use करती हैं companies marketing agenda बना कर phone को sell करती है देखा जाए तो Redmi Note 7S ये 7 Pro जैसे devices में 48 megapixel का camera डाला ही इसलिए गया है ताकि वो जादा devices बेच पाए अगर वो चाहते तो उतनी ही price में थोड़े better sensor लगा के अच्छी image quality produce करने वाला camera दे सकते थे लेकिन ये companies को अच्छे से पता है कि कुछ unique नहीं होगा तो आप device खरीदेंगे नहीं खैर इस सब का conclusion यही है कि megapixel देखकर हमें camera को judge नहीं करना चाहिए जब मैं ये video बना रहा था तभी इस लोग भाई ना same topic भी video बना डाली मेरे पास अभी उतने camera equipment नहीं है इसलिए आप चाहो तो उसका video जाकर देख सकते हो explanation भाई की बहुत funny और बहुत सही है वीडियो का link मैंने दिया है description में और हाँ comment में hashtag megabyte army लिग देना भाई को अपना प्यार पहुंजना चाहिए और एक छोटी सी चीज़ है image processing जिसमें पूरा काम होता है software का जब photo लेने के लिए हम shutter button दबाते हैं तो sensor electrical signals phone को भीजता है फिर phone software और processor का use करके उस data को process करता है ये process भी बहुत important है image की quality में काफी phones ऐसे हैं जिन में camera तो बहुत superior है लेकिन software processing उतनी अच्छी नहीं है कि image अच्छी produce कर पाए example MI A1 ये Nexus 5 जिसमें Gcam camera application से जब picture ली जाती है तो अलगी लेवर पर बहुत अच्छी photo मिलती है जबकि default camera पर उतनी अच्छी images नहीं दे पाता अगर आपको Gcam application के बारे में नहीं पता तो मेरा next video इसी topic पर based रहेगा so you might want to subscribe to the channel anyways my point was to let you know about the megapixels I hope you understand it very well thank you so much for watching and I'll see you next time